नमस्कार फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। फ्रेंड्स, आप यदि किसी ऐसे एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें साइंस मेन पार्ट है तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपके लिए है। और HSSC में जो साइंस के अभी रिसेंटली एग्ज़ाम कंडक्ट हुए हैं HSSC के, उनमें जो साइंस के क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सभी मैंने इस वीडियो में कवर किए हैं। और फ्रेंड्स पीछे के एग्ज़ाम्स के भी क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में कवर किए हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। शुरुआत में जो अभी अभी एग्ज़ाम हुआ है 10-11 नवंबर को, उसके क्वेश्चंस कवर किए हैं। अच्छे अच्छे क्वेश्चंस हैं सारे और आगे भी रिपीट हो सकते हैं ये। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का। भारी व्यायाम के दौरान पैरों में दर्द खाली स्थान के संचय के कारण होता है। किसके संचय के कारण होता है फ्रेंड्स? लैक्टिक अम्ल के संचय के कारण होता है। HSSC group d का हाल ही में एग्जाम हुआ है, उसमें पूछा गया है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, वायु की गति मापने का यंत्र कौन सा है? वायु की गति मापने का यंत्र है एनीमोमीटर। एनीमोमीटर से वायु की गति मापते हैं। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, एक अधातु जो द्रव्य अवस्था में पाई जाती है, लिक्विड नॉन मेटल कौन सी है? ये है फ्रेंड्स ब्रोमीन। ब्रोमीन वो वो नॉन मेटल है जो कि लिक्विड अवस्था में पाई जाती है। और फ्रेंड्स ऐसी मेटल का नाम, ऐसी धातु का नाम आप बताइए जो कि लिक्विड स्टेट में पाई जाती है, यानी द्रव्य अवस्था में पाई जाती है, ऐसी मेटल का नाम आपको बताना है। अगला क्वेश्चन इसी से रिलेटेड इन्हीं एग्जाम्स में पूछा गया है एक ही क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा फिरा के, खाली स्थान एक अधातु होते हुए भी चमकदार होता है। तो फ्रेंड्स ब्रोमीन वो है जो कि अधातु है और चमक चमकदार होता है। इसका प्रयोग अलग-अलग सड़क पर जो बैनर लगे होते हैं रात को जिन पे प्रकाश पड़ता है चम, चमकते हैं, उनमें भी इसका ब्रोमीन का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन, मछलियों के हृदय में कितने कक्ष होते हैं, कितने चैम्बर्स होते हैं मछलियों के हार्ट में? दो चैम्बर्स होते हैं मछलियों के हार्ट में। अगला क्वेश्चन, इनमें से किस कोशिका में हीमोग्लोबिन होता है? तो चारों ऑप्शंस में से किस में हीमोग्लोबिन होता है फ्रेंड्स? लाल रक्त कणिकाओं में, रेड ब्लड सेल्स में हीमोग्लोबिन होता है। अगला क्वेश्चन, नाई दर्पण के रूप में प्रयुक्त दर्पण का प्रकार है, कौन सा दर्पण प्रयोग करता है नाई दर्पण के रूप में? तो फ्रेंड्स ये दर्पण है अवतल दर्पण, कॉनकेव मिरर, कॉनकेव मिरर का प्रयोग करता है नाई दर्पण के रूप में। और फ्रेंड्स पीछे के दृश्य देखने के लिए वाहनों में कौन सा दर्पण प्रयोग किया जाता है? उत्तल दर्पण। तो फ्रेंड्स दर्पण से संबंधित ये दोनों क्वेश्चन ध्यान रखिए आपके आगे एग्जाम्स में। फ्रेंड्स HSSC द्वारा पिछले सालों कंडक्ट किए गए डिप्टी रेंजर के एग्जाम के क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट साइंस के क्वेश्चंस मैं कवर कर रहा हूँ इस वीडियो में।
पहला क्वेश्चन देखते हैं, आवर्त सारणी में तत्वों को खाली स्थान के अनुसार लगाया गया है। तो परमाणु क्रमांक यानी एटॉमिक नंबर के अनुसार लगाया गया है। जिस तरह आप देखते हैं हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर एक है तो वो सबसे पहले आता है, उसके बाद हीलियम और एटॉमिक नंबर के हिसाब से सेटल किया गया है। अगला क्वेश्चन, दंत मिश्रण चांदी और खालिस्तान धातुओं के साथ पारे की एक मिश्र धातु है। पारा भी मिलाया जाता है इसमें, चांदी और टिन भी मिलाई जाती है, चांदी टिन और पारा, ये है दंत मिश्रण। दांत जब खराब हो जाते हैं तो उनकी जगह दंत मिश्रण का प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन, खालिस्तान मानव शरीर की अंतःस्रावी तंत्र को नियंत्रित करती है। यह है फ्रेंड्स पिट्यूटरी ग्लैंड यानी पीयूष ग्रंथि, ये नियंत्रित करती है। सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथियों में आती है ये। और फ्रेंड्स सबसे बड़ी ग्लैंड यानी ग्रंथि कौन सी है मानव शरीर का, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं। अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स, मानव मस्तिष्क खाली स्थान भागों में विभाजित होता है। तो फ्रेंड्स मानव मस्तिष्क तीन भागों में विभाजित होता है। और इसी एग्जाम के साइंस से संबंधित क्वेश्चंस देख लेते हैं। पवन चक्की इस्तेमाल करते हुए बिजली का उत्पादन करने के लिए टरबाइन को अपेक्षित गति को बनाए रखने हेतु हवा की गति कितनी होनी चाहिए? पवन चक्की चलाने के लिए सीधी सी बात है कितनी होनी चाहिए हवा की गति? तो फ्रेंड्स ये होनी चाहिए पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा से अधिक होनी चाहिए हवा की गति, तभी पवन चक्की चलेगी और उससे बिजली का उत्पादन होगा। अगला क्वेश्चन, बिजली विद्युत शक्ति का मानक अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या है? इलेक्ट्रिक पावर की अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या है? वाट। वाट है इलेक्ट्रिक पावर की अंतर्राष्ट्रीय इकाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स, ये न्यूमेरिकल से संबंधित है। एक बिजली बल्ब एक 220 वोल्ट के जनरेटर से जुड़ा है, करंट इतना एम्पियर है जीरो पॉइंट पाँच जीरो एम्पियर, तो बल्ब की विद्युत शक्ति यानी पावर निकालनी है, ये आएगी 120 वाट। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, आवर्त सारणी में विदित तत्वों की संख्या लगभग कितनी है? 118 है फ्रेंड्स आवर्त सारणी में तत्वों की संख्या 118 के 118 है मैक्सिमम। फ्रेंड्स अभी जो railway के एग्जाम में पूछे गए हैं उसी लेवल के क्वेश्चन पूछे गए थे इन एग्जाम्स में भी। दो प्रतिरोधकों 24 ओम और 6 ओम को श्रेणी में संयोजित किया जाता है, परिपथ की कुल प्रतिरोधकता क्या है? ये है फ्रेंड्स 30 ओम। अगला क्वेश्चन साइंस से संबंधित, दाब की अंतर्राष्ट्रीय इकाई क्या है? पास्कल। पास्कल दाब की अंतर्राष्ट्रीय इकाई है। और फ्रेंड्स, आपको कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना है कि पारसेक, पारसेक किसकी इकाई है? पारसेक किसकी सबसे बड़ी यूनिट है, किसकी सबसे बड़ी इकाई है? अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स, एक नाभिकीय प्रतिक्रिया जहां एक परमाणु का नाभिक अपेक्षाकृत छोटे भागों में द्विविभाजित होता है कहलाती है। ये होती है फ्रेंड्स नाभिकीय विखंडन यानी न्यूक्लियर फिजन की प्रोसेस कहलाती है ये। अगला क्वेश्चन, जिस पर परमाणु बम नाभिकीय विखंडन पर ही आधारित है, एटॉमिक बम। अगला क्वेश्चन, और हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन यानी न्यूक्लियर फ्यूजन पर आधारित है। खाली स्थान एक जलीय घोल का उदाहरण है। चीनी, चीनी एक जलीय घोल का उदाहरण है। फ्रेंड्स, ये ऑफिशियल आंसर की के अनुसार हैं, ऑनलाइन एग्जाम के आंसर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब आप आवर्त सारणी में बाईं ओर चलते हैं तो तत्वों का परमाणु क्रमांक खाली स्थान की प्रवृत्ति रखता है। तो फ्रेंड्स घटता है। आवर्त सारणी से संबंधित क्वेश्चंस हैं जो कि काफ़ी अभी एग्जाम हुए हैं railway के, तो rpf के एग्जाम में ये काफ़ी काम आएंगे ये क्वेश्चंस आप। और फ्रेंड्स यदि आपके लाइक मिले तो और भी इस तरह की वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगा मैं। अगला क्वेश्चन, प्रतिरक्षीकरण की प्रक्रिया खाली स्थान को विकसित करती है। ये विकसित करती है कृत्रिम प्रतिरक्षा को। अगला क्वेश्चन, कोशिका विज्ञान खाली स्थान का अध्ययन है। साइटोलॉजी किसका अध्ययन है? कोशिका यानी सेल्स का अध्ययन है। अगला क्वेश्चन साइंस से संबंधित लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, हमारे शरीर में मुग्दरक एवं नियाई कहाँ पाई जाती है? ये पाई जाती हैं कान में, हैमर एंड एन एनविल ये पाई जाती हैं कान में। अगले फ्रेंड्स इसी एग्जाम में मॉर्निंग शिफ्ट के क्वेश्चंस, आठ क्वेश्चंस देख लेते हैं। जब प्रकाश एक भिन्न माध्यम में प्रवेश करते हुए मुड़ता है तो उसे क्या कहते हैं? रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट यानी प्रकाश का अपवर्तन। और यदि किसी सतह से टकराकर ऐसे मुड़ जाता है दूसरी साइड में तो वो परावर्तन होता है यानी रिफ्लेक्शन। और यदि ऐसे दूसरे माध्यम में जाते हुए, जैसे पानी में जाते हुए ऐसे मुड़ जाता है तो ये रिफ्रैक्शन यानी अपवर्तन कहलाता है। अगला क्वेश्चन फ्रेंड्स ये है, प्राकृतिक विघटनाभिक तत्व का परमाणु क्रमांक खाली स्थान होता है, बयासी से अधिक होता है इसका। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फ्रेंड्स पच्चीस का, एक आवर्धक लेंस एक प्रकार का खाली स्थान लेंस है। आवर्धक लेंस कौन सा लेंस होता है फ्रेंड्स? ये होता है उत्तल लेंस यानी convex mirror, convex lens, mirror नहीं फ्रेंड्स सॉरी।
अगला क्वेश्चन, यौगिक का नाम बताइए। N A two S two O three, यह है सोडियम थियोसल्फेट। सोडियम थियोसल्फेट है इस यौगिक का नाम। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखते हैं फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट है पीरियोडिक टेबल से संबंधित। आधुनिक आवर्त सारणी में उत्कृष्ट गैसों को तत्वों के किस समूह में रखा गया है? उत्कृष्ट गैसों को, नोबल गैसेज को किस वर्ग में रखा गया है? अठारहवें में, अठारहवें समूह में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, मानव आहार नाल की लंबाई लगभग खाली स्थान मीटर होती है। तो फ्रेंड्स ये होती है नौ मीटर आहार नाल की लंबाई मानव में। अगला क्वेश्चन, अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं फ्रेंड्स सारे के सारे। पौधों एवं अन्य पशुओं दोनों का भक्षण करने वाले पशु खाली स्थान कहलाते हैं। तो ये होते हैं सर्वभक्षी। पौधों को भी खा जाते हैं, अन्य पशुओं को भी खा जाते हैं, दोनों का भक्षण करते हैं, वो पशु होते हैं सर्वभक्षी। अगले क्वेश्चन फ्रेंड्स तीस का इस वीडियो में लास्ट है ये। गुणसूत्र खाली स्थान का एक भाग है। गुणसूत्र किसका भाग है? क्रोमोसोम्स डीएनए का एक भाग है। Chromosomes is a part of DNA. Friends आज का साइंस से संबंधित आपसे पहला क्वेश्चन ये रहेगा कि ग्रेगर मेंडल वंशानुक्रम के जनक कौन कहलाते हैं? Gregor John Mendel, father of heredity. तो इन्होंने आनुवांशिकता के सिद्धांत की खोज किस पौधे पर की थी? ये यूपीपीसीएस में मेंस में पूछा हुआ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बार बार एग्जाम्स में। किस पौधे पर इसकी खोज की थी ग्रेगर जॉन मेंडल ने? फ्रेंड्स आज के दोनों क्वेश्चन ही मुश्किल हैं। किस गैस को मार्श गैस का कहलाती है? किस गैस को मार्श गैस कहते हैं? ये फ्रेंड्स railway group d में अभी हाल ही में पूछा गया है, मार्श गैस किस गैस को कहते हैं? आपको कमेंट। फ्रेंड्स पिछले वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन किया था कि हाइड्रोफाइट्स क्या होते हैं। ये होता है, हाइड्रोफाइट होता है एक जलीय पौधा होता है। और फ्रेंड्स अम्ल वर्षा सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड के कारण होती है। तो सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड ये आप ध्यान रखिए, काफ़ी अच्छी तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये ईवीएस का। पिछले वीडियो में सबसे पहले कमेंट आया है संदीप कुमार का, उसके बाद है नीतू त्रिपाठी, उसके बाद रंजना सिंह है, उसके बाद धनुष दारू दारी हैं, ये महाराजगंज यूपी से। उसके बाद रंजना सिंह हैं, पृथ्वीराज हैं, नीतू त्रिपाठी हैं, इसके बाद बी स्मार्ट हैं मुंबई से, अच्छे से आंसर दिया है। नरेंद्र सिंह राजपूत हैं बलिया से, यूपी से। फिर हैं प्रीति खत्री, फिर हैं पंकज कुमार गुप्ता हैं, फिर हैं सुधीर सिंह, अजय कश्यप हैं। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर कीजिए।